जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। <clears throat> मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि शरीर पर सवारी आती है पर बोलती नहीं। पहले बोलती थी लेकिन अब नहीं बोलती, तो इसका क्या कारण है? जब आपके शरीर पर सवारी आती है लेकिन वो बात नहीं करती, आपके प्रश्नों के उत्तर नहीं देती, या जब पहले सवारी आती थी उस समय तो वो आपके प्रश्नों के उत्तर देती थी, लेकिन अब उसने प्रश्नों के उत्तर देना बंद कर दिया। वो जब भी आती है, आने के बाद वो बिना बोले चली जाती है, क्यों आपसे वो बात नहीं करती? तो इसका क्या कारण है? देखिए मित्रों, जब भी किसी व्यक्ति के शरीर पर सवारी आती है या हमारे शरीर पर सवारी आती है तो उसके लिए जो करना होता है, सबसे बड़ी चीज़ जो होती है कि किसी देवता का आना आपके शरीर में एक बहुत बड़ी बात होती है। तो जो जब वो सबसे पहले आपके घर में आता है तो जो सबसे पहला प्रथम चरण होता है वो ये होता है कि वो देवता ये चाहता है आपसे कि जो आपके परिवार के सदस्य हैं उन उसका उचित मान सम्मान करें। मतलब जब वो आपके घर में आता है तो उसके सामने जितने भी परिवार के सदस्य हैं नतमस्तक हों, अपना माथा टेकें और उन्हें पुष्प अर्पित करें। अगर आप और कुछ नहीं कर सकते तो एक माला भी अर्पण करें, आप ऐसा ज़रूर करें, तिलक करें, तब जाकर के सवारी प्रसन्न होती है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि उसको अपने घर में जिसमें वो आई है उसमें पूरा पूरा मान सम्मान मिल मिलना चाहिए। और अगर आप ऐसा नहीं करते, सवारी जो आती है अगर आप उसका मान सम्मान नहीं करते तो वो फिर शरीर पर एक या तो आना बंद कर देती है, या फिर वो प्रश्नों के उत्तर देना बंद कर देती है, या फिर वो बोलती ही नहीं है। ये और दूसरा कारण, जिस व्यक्ति के शरीर पर सवारी आती है उसे चरित्रहीन नहीं होना चाहिए। अगर वो कुछ ऐसे कार्य करता है जिससे उसके अंदर चरित्रहीनता आती है तो इस तरह के कार्य करने पर भी सवारी बात नहीं करती या बात करना बंद कर देती है। तीसरी चीज़, अगर आपके घर में सवारी आती है तो आपका ये कर्तव्य है कि आपके घर के जितने भी सदस्य हैं वो किसी भी प्रकार की तामसिक चीज़ों का सेवन ना करें। जैसे कि घर के सदस्य शराब ना पिएं, मांस ना खाएं, अंडा ना खाएं, इस तरह की चीज़ों का सेवन बिल्कुल बंद कर दें। साथ अगर जिस व्यक्ति पर सवारी आती है और सवारी आते समय जब वो सवारी आती थी आपसे बात करती थी, उस समय पर आपके घर के परिवार के जो सदस्य हैं उन्होंने उस सवारी से ऐसा कार्य कहा जो उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर था। क्योंकि मित्रों, जो सवारी हमारे शरीर पर आती है वो सवारी ये नहीं कि एक देवता की सवारी है, वो देवता की सवारी तो है लेकिन वो सीमाओं में बंधी रहती है। वो आपके लिए उतना ही कार्य करती है जितना उसे करने का आदेश होता है।
जितना आदेश उसे वहाँ से देकर भेजा जाता है। ये बात आपको सवारी स्वयं भी बताती है कि मुझे जितना आदेश दिया गया है मैं उतना ही कार्य कर सकती हूँ। लेकिन व्यक्ति क्या होता है, सवारी जब आती है तो वो उससे ऐसी ऐसी चीज़ों की मांग रखता है या डिमांड रखता है कि जो उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर हो जाती है। तो ऐसी परिस्थिति में भी सवारी बोलना बंद कर देती है या फिर आती तो है, बोलती नहीं है, चुपचाप चली जाती है, या फिर वो रोते हुए आती है, या आएगी तो रोते रोएगी चली जाएगी, आएगी रोएगी चली जाएगी। ऐसी परिस्थिति आपके साथ होगी। जब कोई सवारी आती है तो आप उसके सामने किसी भी प्रकार की स्वार्थी बातें ना करें। जैसे कि अगर आपका कोई स्वार्थ है तो आप स्वार्थ से संबंधित बातें करते हैं, पैसों की बातें करते हैं। जैसे बहुत लोग कहते हैं कि हमें पैसा चाहिए या फिर हमें मकान चाहिए, हमारे घर की शादी करा दो, हमें ये करा दो, इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। अगर क्योंकि देखिए, सवारी जब आती है वो तो पैसा लेकर नहीं आती, सवारी के पास पैसा नहीं होता, उसके पास तो केवल मार्ग होता है, वो आपके मार्गदर्शन के लिए आती है। अगर आपकी कोई परेशानी है या कोई भी चीज़ है, सवारी आपने देखा होगा जब भी कोई सवारी आती है तो वो आपको पूजा पाठ से संबंधित बातें ही बता कर जाती है। अगर आप कोई परेशानी भी रखोगे तो उस परेशानी का हल वो केवल पूजा पाठ से ही बताएगी कि आप ये उपाय करो, इसका पाठ करो, ये चालीसा का पाठ करो। क्योंकि मित्रों, जो काम बनाने का जो सामर्थ्य होता है वो सामर्थ्य आपकी पूजा में होता है। सवारी का कार्य जो होता है वो मार्गदर्शन होता है, पहली चीज़। तो वो जो आ रही है वो आपके मार्गदर्शन के लिए आ रही है, आपको अच्छे कार्य की ओर लगाने के लिए आ रही है, आपको सही रास्ते पर ले जाने के लिए आ रही है, आपका जीवन सुधारने के लिए आ रही है, आपका आने वाला जो जीवन होगा, जो अगला जन्म होगा, वो उसे भी सुधारने के लिए आपके शरीर पर आती है। लेकिन आप इसकी मर्म को नहीं समझ पाते कि वो हमारे पास क्यों आई है। आप ये सोचते हो कि वो हमें पैसे देने के लिए आई है, हमारी इच्छाओं को पूरी करने के लिए आई है। आप केवल अपनी भौतिक इच्छाओं की बात उससे करते हैं, कोई भी आध्यात्मिक बात, कोई भी आध्यात्मिक प्रश्न आप उनके सामने नहीं रखते, जो कि सबसे पहले हर मनुष्य का ये कर्तव्य होता है कि वो अपने आध्यात्मिक मार्ग से संबंधित प्रश्न करे, क्योंकि जो ऊर्जा है वो आध्यात्मिक है और आप उनसे बातें भौतिक मार्ग की करते हैं। एक जो गलती करते हैं, जिनके शरीर पर सवारी आती है, वो किसी भी प्रकार का झूठ ना बोलें। अगर आप झूठ बोलते हैं या कोई ऐसा पाप कर्म करते हैं जो एक सवारी आने वाले व्यक्ति को शोभा नहीं देता, तो इस कारण से भी सवारी रुष्ट हो जाती है, जिससे वो बोलना बंद कर देती है। और साथ ही अगर बोलती थी या तो वो बोलती नहीं है, अगर बोलती थी तो बोलना बंद कर देती है। क्योंकि हर व्यक्ति ये प्रश्न तो रखता है कि हमारे ऊपर सवारी आती है, लेकिन वो इस बात को सवारी आती है लेकिन बोलता नहीं, लेकिन वो इस बात को कभी ध्यान नहीं देते कि हमारे अंदर ऐसी क्या त्रुटियाँ या कमियाँ हैं जिस कारण से सवारी बोलती नहीं है। क्योंकि जो मैं आपको बता बातें बता रही हूँ, अगर आप इस तरह की बातों में लिप्त हैं तो आपकी सवारी बात नहीं करेगी आपसे।
कभी-कभी ऐसा भी होता है जिन व्यक्तियों के शरीर पर सवारी आ रही थी, वो पहले बोल रही थी, अब नहीं बोलती, तो उसका ये कारण भी होता है कि आपने कुछ उल्टा सीधा खा लिया है या आपके साथ कोई खिलाई पिलाई हुई है, अर्थात आपको किसी ने कोई पढ़कर तंत्र मंत्र फूंक करके उल्टा सीधा भोजन खिला दिया है या दूध के द्वारा, पानी के द्वारा, भोजन के द्वारा, मिठाई के द्वारा, इसके द्वारा आपको कुछ ऐसी चीज़ खिला दिया है जिस कारण से आपका शरीर बंध गया है। शरीर बंध जाने से क्या होता है, देखिए सवारी कभी नहीं बंधती, क्योंकि देवता हैं वो तो हवा के रूप में आते हैं, ऊर्जा के रूप में आते हैं, ऊर्जा को कोई नहीं बांध सकता। आपके शरीर का बंधन किया जाता है और उस बंधन में आपका शरीर ऐसा हो जाता है कि वो किसी भी पवन को अंदर आने नहीं देता, किसी भी ऊर्जा को अंदर आने नहीं देता आपके शरीर में, जिस कारण से कहा जाता है कि सवारी बांध दी गई है, जबकि बांधा आपका शरीर जाता है। तो ऐसी परिस्थिति में भी सवारी बोलती नहीं है। शरीर पर सवारी आने का उद्देश्य ये होता है कि वो आपके अच्छे कर्मों में सहयोग करती है, आपकी रक्षा करती है, किसी भी नकारात्मक ऊर्जा से आपकी रक्षा करती है, आपकी परेशानियों से आपको बचाती है। जिनके शरीर पर सवारी आती है उन्हें जो है तीर्थों की यात्रा करनी चाहिए, अच्छे तीर्थों पर जाना चाहिए और उन्हीं तीर्थों के आसपास अगर कोई पवित्र नदी है, कुंड है, तो वहाँ पर स्नान करना चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यक्ति करते नहीं है। जिनके शरीर पर सवारी आती है उनको पवित्र जल से स्नान करना चाहिए और जितना पवित्र वो रह सकते हैं, आपकी जो सवारी है वो उतनी निखर कर आएगी। जितनी सात्विकता से आप रहेंगे, जितने अच्छे कर्मों में आप लगेंगे, तो आपकी वाणी सिद्ध हो जाएगी। जो बात आपकी सवारी कहेगी वो बात सिद्ध निकलेगी। अन्यथा अगर आप इस तरह के पाप कर्मों में लिप्त रहेंगे तो जो आपकी सवारी आती है उसके जो वचन होते हैं वो वचन भी झूठे हो जाते हैं, वो झूठे वचन कर लेती है आपके पाप कर्मों के कारण ही। तो इस तरह की जो परेशानी होती है, इस तरह की परेशानी अगर उनके साथ होती है या सवारी इस तरह के अगर कर्म देखती है आपके, तो वो बोलना बिल्कुल बंद कर देती है। पहले बोलती थी लेकिन फिर बाद में बोलना वो बंद कर देगी, रोते हुए आएगी, क्योंकि सवारी आने का उद्देश्य यही है कि वो आपके सत्कर्मों को पर आपको लगाने के लिए आ रही है। तो मित्रों, इस बात का मर्म समझें, आप अपने आचरण में सात्विकता लाएं, अपने आचरण अच्छे रखें, साफ कर्म रखें, बिल्कुल किसी भी प्रकार के पाप कर्मों में ना लगे। और इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि अगर आपके शरीर पर सवारी आ रही है तो आप एक सामान्य व्यक्ति नहीं हैं। ये बात मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ। तो इस बात की जो गंभीरता है उस गंभीरता को समझें, तब जा कर के ही आप अपना भी उत्थान कर पाएंगे, अपने परिवार का भी उत्थान कर पाएंगे। अन्यथा आप इसी में गोल गोल घूमते रह जाएंगे, आपको कुछ भी प्राप्त नहीं होगा।
तो मित्रों, आशा करती हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, जैसा कि मैंने कहा था, मैं अपने दो सब्सक्राइबर के प्रश्न लूँगी। तो उसमें जो है पहला प्रश्न है वर्षा मनीष जी का, जो कि इन्होंने मुझसे पूछा है, जय माँ काली गुरु माँ, मुझे चर्म रोग यानी सफ़ेद दाग हैं, प्लीज़ कुछ उपाय बताइए। प्लीज़ गुरु माँ, मैं भी माता काली की पूजा करती हूँ, प्लीज़ मुझे कोई रास्ता दिखाइए। देखिए वर्षा जी, अगर आपको सफ़ेद दाग हैं तो आपको भगवान सूर्य की पूजा करनी चाहिए। भगवान सूर्य को जल अर्पित कीजिए और जो रविवार के व्रत होते हैं, जो सूर्य देव का दिन होता है, रविवार होता है, उस दिन आप व्रत कीजिए, मीठे व्रत कीजिए और सूर्य को जल दीजिए। और इसके लिए मैंने अपने दूसरे चैनल पर वीडियो भी डाली हुई है, आप मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वहाँ पर जो वीडियो मैंने डाल रखी है उसमें मैंने सामग्री बता रखी है कि कितनी कितनी किस किस प्रकार से सामग्री डाल डाल करके आप सूर्य भगवान को जल दें, जिससे आपके शरीर के जितने भी रोग हैं वो दूर हो जाएंगे। तो ये आपके प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है रूमी भट्टा भट्टाचार्य जी का, माँ जैसा आपने बताया कि मीठा पान ग्रहण नहीं करते, तो माँ को चढ़ाया पान प्रसाद, पेड़ा, लौंग, इलायची, नींबू आदि का क्या करें, प्लीज़ मदद करें। देखिए रूमी जी, मैंने आपको बताया है कि जो माँ काली को भोग चढ़ाया जाता है आप उसको ग्रहण ना करें, चाहे उसमें वो मीठा पान हो या लौंग बताशी हो, इलायची हो या किसी प्रकार का भी भोग हो, पेड़ा हो, आपको वो ग्रहण नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो ग्रहण करने वाला प्रसाद होता है वो माँ दुर्गा का होता है। माँ दुर्गा को जो भोग लगाया जाता है उसमें भी आप हलवा, पूड़ी, मिठाई इत्यादि का भोग ग्रहण करें, ना कि लौंग का, इलायची का। इस तरह का भोग बिल्कुल भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। तो इस तरह के भोग को आप सलाने के लिए, नदी में प्रवाहित करने के लिए रख सकते हैं, उनका आप जल प्रवाह कर दें। तो मित्रों, आशा करती हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी और आपको अपने प्रश्नों के उत्तर भी मिले होंगे। मैं आपसे फिर मिलूंगी इसी प्रकार की नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए जय महाकाली।